13 अक्टूबर 2022 को सरला बिरला विश्विद्याले के फेकल्टी अफ कॉमर्स और बिजनेस मैनेजमेंट के द्वारा Emerging Trends in Innovative and Sustainable Business Practices थीम पर दो दिवसिये नैशनल कॉन्फरेंस का विदिवत शुभारम बिके बिरला ओडिटोरियम में हुआ जहां मुख्यत थी के रूप में Government of जार्खन के ADG Special Secretary Department of Home IPS श्रीमती तदाशा मिश्रा थी एवं विश्विद्याले के कुलपती प्रोफेसर गोपाल पाठक ने इस कारेकरम किया धक्षता की मौके पर श्रीमती तदाशा मिश्रा ने Emerging Trends in Innovative and Sustainable Business Projects थीम पर चर्चा करते हुए कहा की आज सस्टेनेबल बिजनेस समय की मांग है पर्यावर्निय परिवर्तन एवं उत्पन चुनौतियों का सामना करने के लिए सस्टेनेबल बिजनेस कारगर साबित हो सकता है उन्होंने गांदी जी के विचारों एवं सिधानतों की चर्चा करते हुए बिजनेस में एथिक्स का काफी जोर दिया साथ ही इस कारिकरम में अनिगनमान अतिती ने भी अपने विचार साजा किये बता दे कि इस नैशनल कॉन्फरेंस में बड़ी संख्या में जारखन के विभिन स्थानों एवं विभिन विश्विद्यालेओं तथा कॉलेजों के प्रबंधक, सिक्षक, रिसर्च, स्कॉलर, अदानी पावर, मेकॉन लिमिटेट, सी सी एल, सी एम पी डियाई, एम के नॉमिनेटेट कॉर्परेट एग्जेक्यूटिव एवं, रिप्रेजेन्टेटिव एवं, सिक्षावादो, छात्रो, सहित, एक हजार से अधिक प्रतिभागियों ने हिस्सा लिया Newswing के लिए रांची से महक मिश्रा की रिपोर्ट